तो बसे बच्चाइब गई गई है उनकी डेड़ बोडियों गोपर चल करके राजनीती की गई है और मैं यह दावे के साथ कह सकता हूं मैं पहले भी कहा है ये वीडियो मेरे पहले भी रिलीज़ वे हैं और मुझे पता लगए वो सरकार तक भी गए हैं मैंने उनको कहा है जि सबाई रहा हूं मुझे सबूच चाहिए क्योंकि मेरे बच्चे मेरे हैं और इन्होंने बोला था एक के बदले में हम 10 सर लाएंगे मुझे 440 डेट बॉड़ी चाहिए मुझे 440 सबूच दिखाईए और मुझे देश द्रोग गोसित करना है तो सामने आई ये लड़ाई लड आजाद होकर के आज़ाद तो आज भी नहीं हम। लेकिन कासे मैं आजाद बताया जा रहा हैं ये सरकार आने से पहले सद्शीर साल हमें हो चुके थे 5 साल जो ही सरकार के निकले हैं से गंदे गंदा पीरेड इस देश में कभी ने निकला इतना जूटा Fifth My नहीं दिख है लेकिन दादागिरी नहीं यह तो टोटल डिक्टेटरशिप चला रहे हैं आज देश को कंट्रेक्ट के तौर पर चला जा रहा है मैंने पांच सार के लिए कंट्रेक्ट पर देश को ले दिया अब मैं इसको सबसे पावरफुल होती है सबसे ताकतवर होती क्योंकि वो कानून बनाती है लेकिन नहीं जिसको कोई बनाता है वो ताकतवर नहीं होती है वो बनाने वाला ताकतवर होता है मैंने अगर कोई आधियार बनाया है तो ताकतवर मैं हूँ मैंने उस अधियार को बनाया है तो संस तो एक आखरी जो पाउर है, सुपर पाउर, जो सुप्रीम कोर्ट से भी उपर है, वो है जनसंसर, अब यही एक रास्ता बचा है हमें, हमें किसी से नैल ने से कहीं से भी उमीद नहीं है, हम जिस दिन से ये 19 मही को जो आखरी चुनाव था, और जो भाषनों में चीजें कही जा रही थी फिकर, भारतिय दिनता पार्टी की प्लस इनके सयोगियों की, जो फिकर कही जा रही थी, वही फिकर, इनके विकाओ मीडिया ने, उस दिन 19 मही को, सारी असारे वो दिखा दिया, तो वहीं हमें मालूम हो गया था, कि अब वहीं होने वाला है, जो दिनता को डर साथ grazing उसी दिन कोशिस की थी कि ये गिंटी रोकी जाए सुप्रीम कोट के में चकर काटे में ने गिंटी रोकने के लिए कोशिश होगी और आगी फिर हमने कोशिश की इस टिकनों भी जंतरमंतर कि इसे बनुझी भी थे थे 30 मही को जिजन सपद हो रहा था उस दिन भी अम लोग अंशन पर बैठे थे और हमारी कोशिश थी कि इनको सपद करें निनका रुखवा आ जाए नहीं रुखवाया करणल साब जिस तरह के आपने बहुत अच्छी बात कुई करणल साब जो भी आज देश की इसकी बात करेगा या राश विक की बात करेगा अधिकतर ये लोग तरुकर बनाए जा रहा है क्योंकि परत्रकार्ट जो सही लिखते हैं और समाज के पिती लिखते हैं उनका मडर किय बड़े प्रमाने मडर हो रहा है तो क्या जो सच लिखते हैं कि आपको लगता है कि अगर आप सच बोले ही तो आज इस भारत वर्च के अंदर जो बर्दमान सरकार है आपके साथ तो अच्छा होगा नहीं मुझे उसका कोई खत्रा नहीं है मुझे कोई खत्रा नहीं है हम मैं और मेरी पत्नी हम दोनों घर से सुबह निकलते हैं फोजी जिंता पार्टी पूरी उसी एम को लेकर चल रहे हैं हम दोनों भगत सिंग बनने के लिए त्यार हैं यह हमने पार्टी को भी सब कूरे पा दितेगी उन तो चोटेशी बच्चे थे लेकिन आने वारे पीडी के लिए उंसरे अपने डूंने के कल के लिए हमारे कल के लिए अपने आज को कुर्बान कर दिया तो हम भी यह चाहते हैं हमारा आज कि आजादी के दोरान में आज तक कोई भी चुनाव ऐसा नहीं देखा होगा जहां कुछना कुछ बुद्धे ना रहे हों जानी सरकारे ये बताती थी वही पिसली बार हमने ये वाइदे किये थे सौरी उन में से आदे पूरे हुए है आदे अगली बार करेंगे कुछना उनकी फेलियर को बताके कि उन्होंने ये किया था हम ये करेंगे ये इस साल का अब के बार का जो तुनाव है इसमें आप बताएए एक सब्द भी जो रूलिंग पार्टी थी और आज जो बार आगी है कभी भी उन्होंने नहीं का कि हमने ये वाइदे किये थे इतने पूरे vey हैं ये नहीं है टोटल सैने को के उपर लड़ आगी गयी है सहाधत जो हमारे भाई सहीद हुए हैं हमारे बच्सें सहीद हुए उनकी डेट बोड़ियों कि उपर चलकर करा जनीती की गई है और रमएं के साथ कह सकता हूं मैंने पहले भी काय ये वीडियो मेरे पहले भी रिलीज वे हैं और मुझे पता लगा है वो सरकार तक भी गए हैं मैंने उनको का है जिसने भी सबूत मांगे हैं कि वहां इतने मरे हैं 300 350 400 सबूत दो उसको उन्होंने देश दो पदाया मैंने चैलिंज किया है, मैं मांगताउं सबूत मैं सैनिक हूँ, मैं एक फाउज का सिपाई रहा हूँ भारत वर्ष की भादर शेना का मैं सिपाई रहा हूँ मुझे सबूत चाहिए, क्योंकि मेरे बच्चे में रहे है देश दोरई भी हम नहीं हैं, देश दोरई है, जो अन्ही शेहीं कोंगे वाफ नहीं करेंगे। अगर आपने अबी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है, तो सबस्क्राइब करें और घंची का बटन बिल्कुल भी दावाना ना भूदे ताकि सबी लेटिस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले